मनोहर पानीपुरी का ठेला चलाता था। उसकी एक चार साल की बेटी थी और पत्नी शोभा दोबारा गर्भवती थी। मनोहर का परिवार बढ़ रहा था। इसी चिंता में वो ज़्यादा मेहनत करता था। सुबह जल्दी उठकर पानीपुरी बनाने की सारी तैयारी करके मनोहर जल्दी ही काम पर निकल जाता था और शाम तक ठेले पर पानीपुरी बेचता था। मनोहर की पानीपुरी लोगों को बहुत पसंद थी, इसलिए ग्राहक भी आ ही जाते थे।
मनोहर pani puri खिला भाई। आटे की या सूजी की भैया जी? आ, दोनों तरह की खिला दे। है भाई तेरी pani puri खाने में इतनी स्वादिष्ट होती है कि मज़ा आ जाता है भाई हाँ।
मनोहर भैया, चालीस रुपए की पानीपुरी पैक कर देना, पानी थोड़ा ज़्यादा कर देना।
अभी कर देता हूँ।
आने जाने वाले लोगों की नज़र मनोहर के ठेले पर पड़ी जाती थी और पानीपुरी तो एक ऐसी चीज़ है जिसे देखकर मुँह में पानी आ ही जाता है। इसलिए लोग उसके ठेले पर रुककर पानीपुरी खाते और आगे बढ़ते। पर कुछ दिनों से मनोहर के ठेले पर भीड़ आनी कम हो गई थी, क्योंकि मानसून आ गया था और रोज़ाना ही तेज बारिश आ जाती थी, इसलिए लोग सड़क पर कम रुकते थे। बिक्री पर असर होने से मनोहर की रोजी रोटी पर भी असर पड़ा था। ये लो, रोटी खा लो।
शोभा क्या बात है? चिंता में दिखाई दे रही हो? पूजा कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही?
वो पड़ोस वाली माला के घर खेलने गई है। वो शरद बाबू आए थे, मकान का किराया मांग रहे थे। बोल रहे थे, पंद्रह दिन ऊपर हो गए हैं, उन्हें अगले हफ़्ते तक किराया चाहिए, नहीं तो हमें ये घर खाली करना पड़ेगा। उन्हें हमसे ज़्यादा किराया देने वाले किराएदार मिल रहे हैं।
अरे तू चिंता मत कर। इस हालत में तू चिंता करेगी तो बच्चे पर भी असर पड़ेगा। मैं शरद जी को कल बोल दूँगा। वो मुझे कुछ दिन की मोहलत और दे देंगे।
मनोहर शोभा को तसल्ली दे देता है, पर वो खुद ही बहुत परेशान था, क्योंकि उसी शाम जब वो काम से लौट रहा था तो लोगों में बारिश और तूफ़ान को लेकर चर्चा बनी हुई थी।
अरे मनोहर, तुमने सुना क्या? मौसम विभाग का कहना है कि अगले चार दिनों तक भीषण तूफ़ान और बारिश के संकेत हैं भैया। सड़कों पर पानी भरा रहेगा। इसलिए हम सबने तो सोचा है कि कुछ दिन घर से ही ना निकले। तुम ठीक कह रहे हो भैया। दो चार दिन अब घर पर ही आएँगे। वैसे भी मेरी अच्छी खासी बिक्री हो जाती है। पर डर भी तो है बारिश में अगर बाढ़ आ गई तो सड़कों पर पानी भर गया तो है? घर नहीं लौट पाए तो? मैं तो सोचकर ही घबरा रहा हूँ भैया। चलो भाई चलो, समय से घर चलते हैं भैया।
मनोहर उस शाम को हुई इस बात के बारे में सोच सोच कर करवट बदल रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अगले दिन जाए या नहीं, पर उसे मकान का किराया भी चुकाना था, इसलिए वो मकान मालिक शरद से बात करने जाता है।
शरद जी, मैं अगले महीने तक आपको किराया दे दूँगा। अभी बारिशों का सीज़न है तो काम बिल्कुल भी नहीं है। देख मनोहर, मैंने घर किराए पर देने से पहले ही यह शर्त रखी थी कि मुझे किराया समय पर चाहिए, पर तू हर बार ही किराया लेट कर देता है। अब मैं और देर नहीं कर सकता। तू अगले दो दिन तक मेरा किराया दे दे, वरना घर खाली कर दे। मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि तेरे से बात करूँ। मुझे काम से जाना है।
मनोहर चिंता में घुला घर लौट आता है। उसके पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए वो अगले दिन फिर से पानीपुरी का ठेला लेकर काम पर जाने लगता है। पड़ोस की सुनीता भाभी कह रही थी कि अगले दो दिनों तक बहुत बारिश होने वाली है। आप दो तीन दिन काम पर ना जाओ तो अच्छा है।
शोभा, मैंने शरद जी से बात की थी, वो नहीं मान रहे हैं। उन्हें अगले दो दिन में किराया चाहिए, इसलिए मुझे पानीपुरी का ठेला लगाने जाना ही होगा।
मनोहर घर से निकल पड़ता है। वो ठेला लेकर जब अपनी जगह पर पहुँचा तो उसने देखा आज बहुत कम ठेले वाले खड़े थे। उसे पता था कि सबने पहले ही मना कर दिया था, इसलिए सब दो तीन दिन घर पर ही रहेंगे। मनोहर अभी अपना ठेला तैयार कर ही रहा था कि अचानक तेज बारिश शुरू हो गई और बारिश लगातार तेज होती जा रही थी। मनोहर का पूरा ठेला बारिश के पानी से भीग चुका था। उसका बहुत नुकसान हो गया था।
हे भगवान, कितना नुकसान हो गया। सोचा था आज थोड़ी कमाई हो जाएगी तो किराए के थोड़े पैसे देकर शरद जी को संभाल लूँगा। पर अब क्या करूँ? आज तो एक पाई की भी कमाई नहीं हुई। अब तो वापस घर जाने के सिवा कोई रास्ता नहीं। घर ही चला जाता हूँ। बारिश का पानी सड़कों पर भर रहा है। अगर कुछ देर और रुका तो यहीं फंस जाऊँगा।
मनोहर अपने ठेले को अभी लेकर जा ही रहा था कि अचानक से एक गाड़ी तेज़ी से आती है और सड़क पर फिसलती हुई एक पेड़ से टकरा जाती है। अचानक हुए ऐसे हादसे से मनोहर दंग रह जाता है। वो देखता है कि गाड़ी एक महिला चला रही थी और बराबर में उसके एक छोटी बच्ची बैठी हुई थी। महिला की ज़्यादा चोट आई थी और वो बेहोश हो गई थी। बच्ची को खरोचे आई थी और वो दर्द से रो रही थी। मनोहर उनके पास जाता है और रोती हुई बच्ची को गोद में उठा लेता है। लोग उसका साथ देने से मना कर देते हैं।
हे भगवान, न जाने ये कौन है। चुप हो जा बिटिया, इसके तो हाथ पर चोट आई है। अगर इन्हें कुछ ही देर में अस्पताल नहीं ले गया तो अनर्थ हो जाएगा। ए भैया, जरा ऑटो रोको। ए भैया, आओ भैया, जरा गाड़ी रोको। कोई रोक ही नहीं रहा। कोई भी मदद करने को तैयार नहीं हो रहा है। मैं इन दोनों को इस हालत में यहाँ मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। मेरी आत्मा इसके लिए कभी हाँ नहीं कहेगी। अब मैं क्या करूँ? अब तो एक ही रास्ता बचा है।
मनोहर को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उस महिला की हालत गंभीर होती जा रही थी। उसके खून बह रहा था। मनोहर जल्दी से अपने ठेले का सामान उतारता है और बड़ी मुश्किल से उस औरत को अपने ठेले पर लिटाता है और बच्ची को भी साथ में ठेले पर बिठाकर बारिश में भीगता हुआ बड़ी मुश्किल से एक अस्पताल में पहुँचता है। उसे इस हालत में देखकर अस्पताल के डॉक्टर और नर्स जल्दी से उस महिला को एडमिट करते हैं। मनोहर उस रोती हुई बच्ची को संभाल रहा था। बच्ची के हाथ में चोट थी। मनोहर ने अपने मोबाइल से अपनी पत्नी शोभा को भी फ़ोन कर दिया था ताकि वो परेशान ना हो। कुछ घंटों बाद महिला को होश आता है। वो अपने पति को फ़ोन मिलाती है।
कुछ देर बाद उसका पति हॉस्पिटल पहुँचता है और अपनी पत्नी और बच्चे की हालत देखकर घबरा जाता है।
डॉक्टर, सुषमा कैसी है? ये सब क्या हो गया? सुषमा, मुझे तो लगा था तुम अपनी मम्मी के घर पहुँच चुकी होगी।
रोहित, मैं घर से निकली थी तो बारिश नहीं थी। मैंने सोचा आराम से पहुँच जाऊँगी, पर अचानक पता नहीं क्या हुआ। मैं गाड़ी संभाल नहीं पाई। कीचड़ में वो फिसलती चली गई और उसके बाद तो मुझे होश ही नहीं था। रोहित, ये भैया बहुत अच्छे हैं। आज इन्होंने ही मेरी और स्वाति की जान बचाई है। आपकी वाइफ ठीक कह रही हैं। आज की दुनिया में ऐसी मदद कोई नहीं करता। हमने अपनी आँखों से देखा था। ये भैया बारिश में अपने ठेले पर आपकी पत्नी और बच्ची को हॉस्पिटल लेकर आए थे।
मैं आपका एहसान किस तरह से चुकाऊँगा? आपने जो मेरे लिए किया है, उस एहसान के बदले में आपके लिए कुछ भी कर सकूँ तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। बाबूजी, ये तो मेरा धर्म है। अगर मुसीबत में पड़े लोगों की जिसने सहायता नहीं की तो वो इंसान ही क्या?
रोहित को पता चलता है कि मनोहर पानीपुरी का ठेला चलाता है। वो देखता है कि मनोहर बहुत गरीब और मजबूर है, जो अकेले ही बड़ी मुश्किल से अपना परिवार चला रहा है।
मनोहर भैया, अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका मकान का किराया भी भर जाएगा और आपके परिवार की परेशानियाँ भी दूर हो जाएँगी। आपकी अपनी पानीपुरी और चाट की दुकान होगी, जिसको खुलवाना मेरी ज़िम्मेदारी है।
रोहित की बातें सुनकर मनोहर के चेहरे पर खुशी झलक आती है। कुछ ही दिनों में रोहित मनोहर को पानीपुरी और चाट की एक बड़ी और अच्छी दुकान खुलवा देता है। मनोहर को उसकी अच्छाई का फल मिल जाता है और उसकी सारी परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। विद्यापुर नामक गाँव में बलदेव नाम का एक व्यक्ति चना चाट मसाले का ठेला लगाता था। उसके ठेले का चना चाट मसाला बहुत मशहूर था। बलदेव के पास ग्राहकों की भीड़ लगी रहती थी। दूर दूर से लोग उसके ठेले पर चना चाट मसाला खाने आते थे। इसकी सबसे बड़ी वजह थी चना चाट मसाला में उपयोग होने वाला चाट मसाला।
बलदेव, तुम्हारे चना चाट मसाले में डले चाट मसाले का जो स्वाद है ना, बस पूछो मत। लाजवाब है भाई, एक बार खाओ और उंगलियाँ चाटते रह जाओ हाँ। बिल्कुल भाई बलदेव, तुम्हारे चना चाट मसाले में कुछ अलग ही स्वाद आता है। इसकी क्या वजह है? जरा हमें भी तो बताओ। ये चना चाट मसाले का चाट मसाला मेरे दादा परदादा के जमाने से चला आ रहा है। उन्हीं से मैंने ये बनाना सीखा था। हमारे चना चाट मसाले का मसाला एक अलग किस्म का है, जो हर कोई नहीं बना सकता।
पर जो भी है भैया, ये चना चाट मसाला खाकर मुँह का स्वाद चटपटा हो जाता है और तुमने रेट भी ठीक रखे हुए दस रुपए प्लेट में इतना बढ़िया चना चाट मसाला खाने को मिलता है, वरना आजकल इस महँगाई में इतना महँगा देते हैं और खाने की चीज़ का स्वाद बिल्कुल बेकार होता है।
मैंने अपने पूर्वजों से यही सीखा है, बढ़िया बना खिलाओ, भले ही सस्ते में खिलाओ। लोग पीठ पीछे तुम्हारी तारीफ़ करें, कुछ ऐसा कर दिखाओ।
लोग बलदेव की बात को सुनकर बहुत खुश होते हैं और हो भी क्यों ना, दस रुपए में उन्हें इतना बढ़िया चना चाट मसाला खाने को जो मिल जाता था। इसी तरह से लोग आते और बलदेव के चना चाट मसाले की तारीफ़ करते। ऐसे ही एक दिन बलदेव जब अपने ठेले पर काम कर रहा था, एक बूढ़ा व्यक्ति बलदेव के ठेले पर आया और उससे बोला,
भैया, मैं बहुत दूर से आया हूँ। मैं बहुत परेशानी की हालत में हूँ। मेरी पत्नी का कुछ वर्ष पहले ही देहांत हो चुका है और मेरे बेटा बहू ने मुझे घर से निकाल दिया। तब से मैं दर दर भटक रहा हूँ। क्या मुझे तुम्हारे पास कोई काम मिलेगा? अरे बाबा, आप परेशान मत होइए। आपको मेरे पास काम, रहना, खाना, पीना सब मिलेगा। आप यूँ हाथ मत जोड़िए। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। तुमने मेरी इतनी बड़ी सहायता कर दी। मुझ दर दर भटकते बूढ़े आदमी को सहारा दे दिया।
उस दिन से वो बूढ़ा व्यक्ति बलदेव के पास ही रहने लगा। बलदेव चना चाट मसाले का मसाला बनाते वक्त अपना दरवाज़ा बंद रखता था, ताकि कोई उसे मसाला बनाते वक्त देख ना पाए। पर बूढ़ा व्यक्ति चोरी से बलदेव को चाट मसाला बनाते हुए देख लेता था। बूढ़े व्यक्ति को बलदेव के पास रहते हुए एक महीना भी हो चुका था। एक दिन।
बलदेव, अब मुझे तुम्हारे पास नहीं रहना। मैं यहाँ से जा रहा हूँ। क्या हुआ बाबा? आप यहाँ से क्यों जाना चाहते हो? क्या आपको यहाँ पर कोई परेशानी है? <laughs> मैं तो तेरे पास चालाकी से आया था। मैं तो तेरी चना चाट मसाले में इस्तेमाल होने वाली मसाले की विधि जानना चाहता था और वो मुझे पता चल गई है। अब मेरा यहाँ कोई काम नहीं है। मेरा काम हो चुका है।
वास्तव में वो एक जवान लड़का था जिसने बूढ़े व्यक्ति का भेष बना रखा था।
तुम बूढ़े नहीं हो, तुम कौन हो? मेरा नाम रोशन है। मैं तो तुम्हारे पास चालाकी से आया था। अब मैं तुम्हारे ठेले के सामने ही अपने बनाए चना चाट मसाले का ठेला लगाऊँगा और देखना, कुछ ही दिनों में मैं तुम्हारा ठेला बंद करवा दूँगा।
ठीक वैसा ही हुआ जैसा रोशन ने बोला था। अगले दिन ही रोशन ने बलदेव के ठेले के सामने अपना चना चाट मसाले का ठेला खोल लिया। उसने प्लेट के दाम पाँच रुपए रखे थे। अब दस रुपए की जगह जब पाँच रुपए में वही चीज़ खाने को मिल रही हो तो ग्राहक तो वहीं जाएँगे।
भैया जरा चना चाट मसाले की एक प्लेट देना। ये लो भैया, अभी बना कर देता हूँ। तुमने दाम तो बहुत सस्ते रखे हैं, पाँच रुपए। सामने बलदेव के ठेले पर तो दस रुपए में मिलता है। अरे आप मेरे ठेले पर एक बार खाओगे तो सामने बलदेव के ठेले का चना चाट मसाला भूल जाओगे। ये लो, आप दोनों की प्लेट तैयार है। छी छी, थु, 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 थु। इतना बुरा चना चाट मसाला मैंने आज तक नहीं खाया, बिल्कुल बेस्वादी। थु, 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 इतना घटिया चना चाट मसाला तो मैंने भी नहीं खाया, कितना बेकार बनाया है, मुझे तो गुस्सा आ रहा है। चलो भाइयों, इसका तो ठेला ही तोड़ देते हैं, इससे अच्छा तो सामने बलदेव का ठेला है, कम से कम दस रुपए लेकर बढ़िया चीज़ तो खिलाता है। हाँ हाँ, इसका ठेला ही तोड़ दो। हाँ। तुम सोच रहे होगे ना रोशन, आखिर तुम्हारे चना चाट मसाले में वैसा स्वाद क्यों नहीं आया जैसा मेरे चना चाट मसाले में आता है? वो इसलिए क्योंकि मैंने तुम्हें एक दिन चोरी से मुझे चना चाट मसाला बनाते हुए देख लिया था। मैं उसी दिन समझ गया था कि तुम किसी फिराक से आए हो, इसलिए मैंने गलत सामग्री डालकर तुम्हें असली विधि दिखाने का नाटक किया। ये चना चाट मसाला सामग्री की विधि मेरे पूर्वजों की धरोहर है। इतनी आसानी से ये किसी बेईमान के हाथ नहीं लगेगी। इससे पहले कि ये गाँव वाले गुस्से में पीट पीट कर तुम जैसे बेईमान आदमी का बुरा हाल कर दें, तुम यहाँ से चले जाओ।
रोशन की सच्चाई जानकर गाँव वाले गुस्से में आ चुके थे। रोशन को पता था कि अगर वो दो पल भी वहाँ रुका तो उसकी खैर नहीं। वो मुँह नीचे करके चुपचाप वहाँ से चला जाता है।
Best Buddies.
Hello friends, thanks for watching this video.
Hello friends अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर। और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएं।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी।